नमस्कार, आदाब, NewsClick में आपका स्वागत है। हमारे साथ आज मशकूर अहमद उस्मानी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी स्टूडेंट यूनियन के प्रेसिडेंट मौजूद हैं। तो मशकूर, हम देख रहे हैं कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एक बहुत बड़ा विवाद उठा है शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के रिजर्वेशन को लेके। तो आप अगर इसके बारे में हमें थोड़ा और बता सकते हैं, और उत्तर प्रदेश की जो सरकार है उसका इस पूरे विवाद में क्या रोल है?
देखिए, ये विवाद उठा नहीं है। सबसे पहली बात तो ये विवाद उठाया गया है और बहुत अफसोस की बात है कि एक प्रदेश के मुखिया, एक प्रदेश के मुख्यमंत्री जो है एक ऐसे मैटर पे पब्लिक में एक स्टेटमेंट देते हैं जो सब जुडिस है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का माइनॉरिटी जो इशू है, जो माइनॉरिटी का केस है, वो सब जुडिस है, सुप्रीम कोर्ट में अभी मैटर चल रहा है। उस पर एक मुख्यमंत्री का पब्लिक में बयान देना या भाषण देना कहीं से भी संवैधानिक नहीं है। तो सबसे पहले तो मैं ये चाहूँगा कि योगी जी आप संविधान पढ़िए कि आपकी क्या मर्यादा है, ठीक है, चूँकि आप सुप्रीम कोर्ट से ऊपर नहीं हैं, ना इस देश का प्रधानमंत्री सुप्रीम कोर्ट से ऊपर है, ना ही आप इस जो है सुप्रीम कोर्ट से ऊपर हैं। जो पूरा मामला है वो ये है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अंदर जो है वो जनरल रिजर्वेशन पॉलिसी जो है अप्लाई नहीं होती है। तो आखिर क्यों नहीं होती है, इसको समझने की ज़रूरत है। आर्टिकल 15 क्लॉज 5 इस बात को क्लियरिफाई करता है कि किसी भी माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन में जो जनरल रिजर्वेशन पॉलिसी है वो अप्लाई नहीं होगी, क्योंकि किसी भी इंस्टीट्यूशन में 50 परसेंट से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता। इसी वजह से अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में किसी भी तरह का कोई रिजर्वेशन पॉलिसी नहीं है। चूँकि मैटर सब जुडिस है, इसीलिए अभी वहाँ पे माइनॉरिटीज़ को भी रिजर्वेशन नहीं दिया जाता है। जब मैटर क्लियरिफाई हो जाएगा कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का माइनॉरिटी स्टेटस दोबारा से रिस्टोर हो जाएगा, तो फिर माइनॉरिटीज़ को 50 परसेंट रिजर्वेशन दिया जाएगा। और जैसा भी सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आएगा, कुछ रिवर्स जजमेंट आता है तो उसको भी रिवर्स जजमेंट को भी मान मानना है हम सब लोगों को, सुप्रीम कोर्ट से ऊपर कोई भी नहीं है। लेकिन इस तरह से पब्लिक स्टेटमेंट देना कहीं से जायज़ नहीं है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज से यूनिवर्सिटी बनेगी, इस बात को समझने की ज़रूरत है। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जानने की इसलिए ज़रूरत है क्योंकि माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन क्यों है, तो ये यहीं से प्रूव होता है कि 1875 में जब एमओए कॉलेज की बुनियाद रखी गई और 1920 में जब यूनिवर्सिटी बनी, उस टाइम पे जो ब्रिटिश पार्लियामेंट थी, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट 1920 से इस यूनिवर्सिटी को पास किया गया। 30 लाख रुपए जो कम्युनिटी की फंडिंग थी, ठीक है, उस फंडिंग को ये ब्रिटिश सरकार को दिया जाता है और वो एक यूनिवर्सिटी का मान्यता उसके बाद प्राप्त होता है। उसके बाद जो है 1981 में अमेंडमेंट एक्ट पास होता है, वो भी पार्लियामेंट से पास होता है। उस पार्लियामेंट से एक्ट को पास होने के बाद जो है 2005 के अंदर इलाहाबाद हाई कोर्ट के बेंच पे ये केस जाता है और वहाँ से इसको टर्न डाउन किया जाता है। फिर सुप्रीम कोर्ट में यूनिवर्सिटी इस केस को फाइल करती है। इससे पहले एक बीच में एक बार और 1965-66 में अजीज़ बादशाह का एक केस था जिसमें यूनिवर्सिटी पार्टी ही नहीं थी, जिसकी वजह से 1981 में एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से अमेंडमेंट पास कराया गया। Article 29 clause 1 clause 2, article 30 clause 1 clause 2, article 14 clause, article 15 clause 4, article 15 clause 4 इस बात को क्लियरली मेंशन करता है कि भारतवर्ष के अंदर में जो है माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन सेटअप किए जा सकते हैं और वो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन जो होंगे वो या तो रिलीजियस बेसिस पे होंगे या लिंग्विस्टिक बेसिस पे होंगे।
तो जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शिक्षक हैं और जो पूरा प्रशासन है, उनका ये जो सारे लेटर्स भेजे जा रहे हैं, जो यूनियन गवर्नमेंट को भी भेजे गए हैं कि फंडिंग बंद कीजिए या तो रिजर्वेशन दीजिए, उनका क्या विचार है इस पर?
देखिए, मैं सबसे पहली बात आपको ये बताऊँ कि जब से 2014 से ये सरकार आई है, ये प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से लगातार संविधान पर हमला कर रहे हैं। ये हमला अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पे नहीं है, ये हमला आइडिया ऑफ इंडिया पे हमला है, ये हमला संविधान पे हमला है। इसीलिए चूंकि आर्टिकल 29 क्लॉज 2 इस बात को क्लियर करता है, जो एससी एसटी कमीशन है, S C S T commission article 338 से उसी आर्टिकल से बना हुआ है जिस आर्टिकल में ये बात को लिखा गया है कि गवर्नमेंट एजेंसीज जो है या गवर्नमेंट किसी भी तरह से फंडिंग में किसी तरह का भेदभाव नहीं करेगी। आ, मुझे ये बात समझ में नहीं आ रही है कि जो बात संविधान में क्लियरली दी इसको ये पढ़ते क्यों नहीं है। ये जो चिट्ठी पत्री करते अच्छी बात है, चिट्ठी आप लिखिए, ठीक है, लेटर्स आप दीजिए, लेकिन आप उसको समझिए कि उसकी संवैधानिक मर्यादा क्या है, क्या चीज़ें पॉसिबल हो सकती हैं, क्या चीज़ें पॉसिबल नहीं हो सकती है। जो मैटर सबजुडिस है उस मैटर में क्या करेगी सरकार, आप ये बताइए। जब तक सुप्रीम कोर्ट का कोई डिसीजन नहीं आ जाता सरकार कुछ नहीं कर सकती।
National commission for schedule caste ने 15 दिन दिए हैं आर्टिकल 338 के तहत अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के प्रशासन को रिस्पॉन्ड करने के लिए। तो आप अभी इसका सामना है, जो आपको नोटिस आया है, उसका सामना आप कैसे करेंगे?
देखिए, एक बात तो मैं आपको क्लेरिफाई करूं कि सिर्फ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिल्लिया इस्लामिया जो है ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं है जहां पे रिजर्वेशन पॉलिसी फॉलो नहीं होती है। और भी यूनिवर्सिटीज़ हैं इंडिया में। आप मुंबई में सेंट जेवियर्स कॉलेज देख लीजिए, दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर आप सेंट स्टीफन कॉलेज देख लीजिए, एसजीबीटी कॉलेज देख लीजिए खालसा, ठीक है, वहाँ जो ये सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं और भी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, मैं तो कुछ फेमस यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के नाम आपके सामने ले रहा हूँ। इन तमाम यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में जो माइनॉरिटी के जो रिजर्वेशन है वो दिए गए हैं और पूरी तरह से दिए गए हैं, 50% को रिजर्वेशन दिया गया है और वहाँ पे जनरल रिजर्वेशन पॉलिसी अप्लाई नहीं होती है। इसकी बात क्यों नहीं करते आप? आप जानबूझकर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिल्लिया इस्लामिया को क्यों टारगेट करना चाहते हैं? क्या अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अंदर जो वर्ड मुस्लिम है इसकी वजह से टारगेट कर रहे हैं? जामिया मिल्लिया इस्लामिया के अंदर जो वर्ड इस्लामिया है क्या उसके ऊपर आप टारगेट करना चाहते हैं? तो इस बात को भी क्लियरिफाई करने की ज़रूरत है। देखिए, कोई चीज़ ऐसे नहीं हो सकती कि AMU के अंदर से वो चीज़ें हटा दी, फिर आप उसको सेंट जेवियर कॉलेज के अंदर से नहीं हटाएंगे, एसजीबीटी कॉलेज से नहीं हटाएंगे, सेंट स्टीफन कॉलेज से नहीं हटाएंगे। आपको एक यूनिफॉर्मिटी लानी होगी। देश ऐसे नहीं चल सकता कि आप एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को, पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन को, पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी को आप टारगेट करें और उसके बाद आप काम करें, तो ये पॉसिबल नहीं है। अगर आप कीजिए तो एक यूनिफॉर्मिटी के साथ कीजिए, सब लोग उसको मानने के लिए तैयार है और सुप्रीम कोर्ट से कुछ डिसीजन है उसके बाद हम लोग मानने के लिए तैयार हैं। क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट में सबजुडिस है, इसीलिए बहुत ज़्यादा इस पर टिप्पणी करना आ, सही बात नहीं होगी। क्योंकि मैं एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से आता हूँ तो मैं इस मर्यादा को समझता भी हूँ। कुछ ऐसे लोग हैं जो उस मर्यादा को नहीं समझते हैं। पहले तो ये था कि जब लोग सब सब चीज़ें छोड़ देते थे तब योगी बना करते थे, लेकिन अब जो है योगी बनने के बाद जो है वो राज कर रहे हैं, लोग मुख्यमंत्री बन जाते हैं। तो जब ऐसा होगा तो इस देश में ऐसी ही स्टेटमेंट आएंगे पॉलिटिकल लीडर्स की तरफ से। और जहाँ तक जवाब देने की बात है कमीशन को, तो कमीशन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कमीशंस की मीटिंग हुई थी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के प्रो वाइस चांसलर के साथ, और उसमें उन्होंने सारी बातों को क्लेरिफाई कर दिया, बट स्टिल उन्होंने फिर भी एक लेटर लिखा है। उस लेटर का जवाब बिल्कुल अच्छे तरह से यूनिवर्सिटी दे रही है और बहुत जल्द उनको जवाब मिल जाएगा। क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो बिल्कुल ओपन स्पेस में क्लियर हैं, बस उन्हीं चीज़ों को जो है हमें सबमिट करना है जवाब के तौर पर कि किस तरह से यूनिवर्सिटी बनी और किस तरह से आज तक चीज़ें आई हैं और किस तरह से फंडिंग आती है यूनिवर्सिटी की। ये कोई छुपी हुई बात तो है नहीं, क्योंकि फंडिंग तो ऑब्वियस सी बात है भारत सरकार करती है, तो भारत सरकार को सारी चीज़ें मालूम है। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि लेटर लिखा क्यों गया।
तो हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे इलेक्शंस 2019 के हमारे पास आते जा रहे हैं, हर एक यूनिवर्सिटी को जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है या माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी है उस पर एक वार किया जा रहा है। आप क्या इस बात से सहमत हैं? आपको क्या लगता है?
देखिए, सबसे पहला काम जो इस गवर्नमेंट ने किया वो ये किया कि इंस्टीट्यूशंस को बर्बाद करने का काम किया, उनकी फंडिंग को रोकने का काम किया। और इसमें अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जेएनयू अकेला नहीं है। आप देखिए कि ये कहानी स्टार्ट होती है एचसी से, हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी से, जहाँ पर रोहित वेमुला का इंस्टीट्यूशनल मर्डर होता है। उसको इस बात के लिए मजबूर कर दिया जाता है कि वो सुसाइड कर ले। अगर आप उस, उसका सुसाइड नोट पढ़ो तो उसमें लिखा हुआ है कि my birth was a fatal accident. आप सोचिए कि एक दलित समाज से जो एक यूथ निकल के आ रहा है, जो रिसर्च कर रहा है, वो इस बात को कह रहा है कि जो मेरा बर्थ है वो एक फैटल एक्सीडेंट है और उसके बाद वो सुसाइड कर लेता है। ये कितनी बड़ी बात है। और बिल्कुल एक सोची समझी तरह से उसको परेशान किया जाता है यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, एमएचआरडी के, के तरफ से, जो उस टाइम पे स्मृति ईरानी थी एचआरडी मिनिस्टर, उनके तरफ से उनको परेशान किया जाता है। उसके बाद आप देखिए जेएनयू में जिस तरह से एक एंटी नेशनल क्या नाम है एक घोषित किया गया जेएनयू को, शटडाउन जेएनयू चलाया गया। फिर उसके बाद आप देखिए दिल्ली यूनिवर्सिटी के रामजस कॉलेज में जिस तरह से तोड़फोड़ की गई वहाँ पे एबीवीपी के स्टूडेंट्स के द्वारा, और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के अंदर जिस तरह से लड़कियों को दबाया जा रहा था, जादवपुर यूनिवर्सिटी के अंदर, इसी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी भी है कहीं ना कहीं। और चूँकि AMU और जेएनयू ये एक ऐसी यूनिवर्सिटीज़ है जो नेशनल इंपॉर्टेंस की यूनिवर्सिटी है, इसीलिए लगातार इनको टारगेट किया जाता है। ये चाहते हैं कि इन यूनिवर्सिटीज़ से ही आवाज़ निकलती है। अगर अगर इस यूनिवर्सिटी से आवाज़ निकलनी बंद हो जाए, इनको दबा दिया जाए, तो शायद ये बहुत हद तक कामयाब हो पाएंगे। और जिस तरह से फंड कट हुए हैं पिछले चार सालों के अंदर, आप देखिए जो एग्जिस्टिंग कोर्सेज थे उनको बंद करने के कगार पे लाया गया है। जेएनयू में देखिए कि जो एग्जिस्टिंग कोर्स है उनके लिए फंड नहीं है, लेकिन एकेडमिक काउंसिल उनके पास इस बात को पास करने के लिए तैयार होते हैं कि यहाँ पर इस्लामिक टेररिज्म नाम का एक कोर्स इंट्रोड्यूस किया जाए, उसके लिए एम एच आर डी फंड करने को भी तैयार थी। फिर उसका काफ़ी ज़्यादा पोजीशन हुआ, हम लोगों ने बिल्कुल खुल के उसको अपोज़ किया, तो उसको जो है टर्न डाउन किया जे एन यू एडमिनिस्ट्रेशन ने। तो आप देखिए एक सोची समझी साजिश है जिसके तहत इन सारी चीज़ों को किया जा रहा है। इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस का जिक्र आता है तो उसमें Jio institute funded by Reliance Foundation, जिसका कहीं फाउंडेशन भी नहीं है, नेट पे भी फाउंडेशन नहीं है, ठीक है, उस यूनिवर्सिटी को आपने इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस करार दिया है कि आपको अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी नहीं दिख रही थी, कि आपको जे एन यू नहीं दिख रहा था, कि आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी नहीं दिख रही थी। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के परिवेश में अगर हम बात करें तो आप देखिए एक तस्वीर को लेकर बवाल खड़ा किया गया, जो तस्वीर एक दीवार पे पिछले 80 साल से लगी हुई है, उस पर अचानक एक विवाद खड़ा किया जाता है और ये कहा जाता है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक एक एंटी नेशनल है, ठीक है, और एंटी नेशनल सेंटिमेंट्स को उसके साथ जोड़ दिया जाता है कि यहाँ से जो है, जबकि मैं आपको बताऊं कि जो इंडिया का जो फ्रीडम स्ट्रगल है उसमें अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का जो योगदान है वो कहीं से ढका छुपा नहीं है, वो बिल्कुल क्लियर है, सबको मालूम है कि क्या योगदान है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का फ्रीडम स्ट्रगल में, किस तरह से वहाँ से लड़ाइयाँ लड़ी गई और तमाम चीज़ें हुई हैं। 1938 में उस फोटो को वहाँ पे जो है रखा गया था, चूँकि मानक सदस्य थे मोहम्मद अली जिन्ना वहाँ पे, और अचानक से उसको पॉलिटिकल गेन के लिए, कर्नाटक चुनाव था सामने, उस उसके लिए सामने लाया गया, किराना चुनाव था। मतलब एक ये होड़ लगी हुई है कि तुम ज़्यादा कॉमनल हो या मैं ज़्यादा कॉमनल हूँ। सरकार के अंदर भी लोग हैं, गिरिराज सिंह और जयंत सिंह जैसे लोग हैं जिनके आपस में कंपटीशन है कि मैं ज़्यादा कॉमनल हूँ या तुम ज़्यादा कॉमनल हो, तुम ज़्यादा मतलब इन सारी चीज़ों को बढ़ावा दे रहे हो या मैं ज़्यादा बढ़ावा दे रहा हूँ। अगर इस परिवेश में देश रहा तो बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि शायद वो जो सपना जो ए पी जे अब्दुल कलाम साहब ने देखा था कि 2020 तक जो है हिंदुस्तान को एक डेवलप्ड नेशन बनाना है, उसमें कहीं ना कहीं हम बहुत ज़्यादा पीछे जाते जा रहे हैं।
मशकूर, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। NewsClick देखने के लिए धन्यवाद।